हाई, असलाम अलगूम, गुड़ाक्टर नून, नमस्कार, सस्यकार, मत्वरा की नगरिये के रादे रादे, आठ महीने, आठ महीने का टॉर्चर, सबसे पहले आप सब लोगं का 138 करोड भारतियों का, अपने देश बाच्चियों का, मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, धन्यवाद अदा करना चाहूँगा, जिन्वे ने मेरे लिए शोशल मीडिया पे हो, चाहे दौाएं मागी हो, हो चाहे प्रात्ना की हो चाहे मंदिल गया हो गुर्द्वारा गया हो मस्जिदों में चर्च में हर जहां जहां से इतनी दुआएं मेरे लिए हुई हैं मैं सूझ भी नहीं सकता था कि लोग मुझे इतना चाहते हैं आप सब का बहुत बहुत शुक्यावनना तो इस बार जेल में इतनी मतलब पांच दिन तक पाच-पाच दिन तक मुझे खाना तक नहीं दिया गया, इतना टॉर्चर किया गया, मेंटली भी और फिजिकली भी, कि क्या बताऊं, आपको अगर कहा जाए, खुद को पोशर का सिकार हो गया हूं, पैर दिखो गए कभी नहीं, अभी दिखाता हूं तो ऐसा लगेगा कि मतल जूजिश्री ने बहुत अच्छा डिसीजन दिया है, वो मेरा ओरल ले आ, जूजिश्री ने बहुत अच्छा ओरल दिया है, और उन्होंने साफ साफ कहा है, पी दव्टर कफील ने जो अलिगड में भाशर दिया था, वो कोई भड़काव भाशर नहीं था, वो देश की य खंड़ेटा के लिए एक जुफता के लिए था और हुवनँने साफ-साफ कहा इस दॉफिटर कफील ने कई डूब चिश्यंडा ने हेलव बात किया है है इंप्लाइमेंट पिए इजुकेशन पह बात किया है रोटी कपड़ां मकान पह बात कि जह दो सब्सक्राइब पर यह भी कहा है कि जो भी प्रोटेस्ट हो गांदी जी के आहिंसा के सद्भावना के साथ होना चाहिए कोई हिंसा नहीं होनी चाहिए सबसे भाई मिलकर भाई चारे के साथ मिलकर सबको साथ हाना चाहिए पिर भी उसके बाद जिस तरह से मुझे टॉर्चर किया गया मुंबई एर्पोर्ट से पकड़ गया तालीज घंटे तक इंट्रोगेट किया गया स्ट्रीफ की टीम ने ऐसे सवाल पूछे अरे आपने तो कोई पाउडर बना लिया है जिससे करोड़ों इंडियन मर जाएंगे मैंने का भाया मैं डॉक्टर हूँ बच्चों का मैं कहां से पाउडर मना लूँगा करोना की बात कर रहा है तो आप चाहिना से पूछे आप सर आप जपान गए थे मैंने का हाँ पाकिस्तान क्यों नहीं बोल दिया अरे जपान कैसे इंडिया से बाहर कैसे जा सकता हूँ जब पासपोर्ट मेरा जुडिशिरी के पास जमा है तो एक तरह से बहुत चौचर किया फिर जेल में रहके जेल में ऐसी जहां रखा जहां पे एक सो पचास कैदी थे वो नौ महीने का बियाडी आक्सियन ट्रेजिडी के बाद जो नौ महीने का दर्द था उसको उससे जादा उससे कई गुना हजारों गुना जादा पत्ली पानी की तरह दाल कच्ची रोटियां वही सुबा शाम खाना है जीना था उमीद थी कि आप लोगों से दुबारा मिल सकूँगा मुखातिब हो सकूँगा आप लोगों से बात कर सकूँगा और आप सबकी दुआये काम आई है आज आपके साथ हूँ फिर से दुबारा हाँ आसे बाइं तन्वीव आई है स्लाव अलकुम मतुरा की नगरी कृष्ण जी की पवित नगरी में रहे के बहुत कुछ सीखा कि किस तरह से भगवान कृष्ण ने कहा है कि कभी भी किसी को धोका नहीं देना अपना दिल साफ रखना यही धर्म होता है और हम लोग रमाइड देखते थे नोवए से दसवए तक हर रोज आता था लागडाउन के टाइम भी तो उसमें भी जो उत्तर रमाइड में महाश्री वालमीकी जी ने श्री रामचंजी को जब एक बात कही थी जब उन्होंने धनुशुरा उठा लिया श्री लवकुष के खिलाफी तो उन्होंने कहा था कि राजा का धर्म राज धर्म होता है राज हट नहीं पर यहां तो राजा मेरा बाल हट पे आ गया बच्चों की जान बचाने के इतनी बड़ी सजा दोगे भाई कि क्या बच्चों को जान बचाना इतना बड़ा गुना हो गया था सारी लोग फोन कर रहे हैं फोन नहीं कीजे कोई भाई में खुछ दिर बात करनूं बहुत दिनों बाद आड़ महीने बाद आपसे राके शौदी साब शुक्रिया वैबब ऑटक ठैंक यू यार ठैंक कि महाश्री वाल में की जी ने राश्री राम चंची से कहा कि बाल हट मत करो इस तरह से परताना देना नौ महीने उस वक्त जेल लखना फिर बहराईच वाले कांड में भी दो महीने जेल लखना फिर आठ महीने इतना टॉर्चर कराना जेल में बार बार स्रीफ यही कहा जा आता कि तुम उन सत्तर बच्चों की बात नहीं करोगे。 जो सत्तर बच्चे कमी से मर गये हैं, उनकी कभी बात नहीं करोगे। को भूल जाओ, कैसे भूल जाओ, अपने सामने मरते हुगे उनको दिखा है। कुरोना के टाइम जब इस भारत में इंडिया में कुरोना ने इंट्री नहीं की थी 27 जनवरी को मैंने वीडियो डाला था कुरोना पे लेके और उस वक्ट मैंने साफ साफ कहा बताया था क्या करना है क्या नहीं करना है कैसे इस से बचना है और 30 जनवरी को पहला केस इंडिया में आया मैंने मानिनी है पधान मंत्री नरेन मोदी जी को 19 मार्ट को ही एक लेटर जेल से सुप्रिटेंडन जी के दारा बिजवाया और उसमें साफ कहा कि हम कम्निटी ट्रांस्विशन से बस नहीं सकते हैं ह्षिवाया भारत धेश ऐसा है क्योंकि मैंने पूरा भारत घुमा है कितनी गरीबी है यह गए घर में चार-चार लोग कैसे रहते हैं एक पूरी जोग्ई बड़ी बस्ति होती है हजारु लोग उसी में रहते हैं जैदू भाई जी तो उसमें रहते हैं वो कैसे रहते हैं वो कैसे दूरी दोगज की दूरी रहो कह देना आसान होता है पर वो इतना आसान नहीं है गरीबों के लिए कितने माइगरेंट बिचारे चलते चलते गए ट्रेनों में दब गए गरीबी कितनी है आज क्या हालत हो पहल चुका है कि हम दुना के दूसरे नंबर पर पहुंचने वाले हैं ब्रजील को भी छोड़ देंगे चेंदनेंग मोजी किद्धी के दोस्ट ट्रंप सहाब और ये इंडिया फस्ट सेकेंड नंबर पर रह गया है और तालिस लाख कुरोना वारेस केस हो चुके हैं और साथ जेल में जान बूच के मुझे इस तरह से रखा गया कि मतलब समझ लिए कि ट्वालेट करने के लिए आधेदे घंटे के लिए लाइन लगानी पड़ती थी नहाने के लिए आधिए घंटे के लिए लाइन लगानी पड़ थी गर्मी अतनी हो जाथी थी कपड़ा पहन के पूरा नहा के पूरा विस्तर बिझा के विस्तर को भी भीगा देता था तब जाके लेटता था और वो डेड़र सो लोग पांसो चौतिस लोगों की रहने की जंगा है वो लेकिन सोला सो कैदी थे अब बताईए वहाँ पर कैसे शोशल लिस्टेंसिंग हो जाएगी वो एक खौप था लोगों की सांसेंस लोगों की बद्बुआं लोगों की मतलब पिशाप के महक अरे एक टॉलेट होता था एक सो पचास लोगों के बीच एक टॉलेट किस तरह से जिन्दगी गुजरी है और एक बात बता दूं स्री मैंने सफर वक्तिया हूं पूरी फैमली को हरास किया है पूरी फैमली को जिस तरह से परताईट किया गया है उसका कोई ब्यान नहीं है गोपाल इच्छी ती शेखर जी मैं हायस कर रहा हूँ अपने सहत आप तो कुछ बनाओंगा वहां तो पतली दाल से जिंदगी बस चलानी थी तो मेरी बच्ची मेरा बच्चा जो 11 महीने का था जब चल नहीं पाता था तो उसे छोड़ गया था आज चलता है दौड़ता है बोलता है पिछली बार भी जब बी आईडी में 70 बच्चे मरे थे और उस वक्ट भी बिना बाद के जूट केस में फसा के जेल भेज दिया गया और जब 9 महीने बाद हाई कोड ने कहा गया अरे डॉक्टर कफील की कोई गलती नहीं थी तो भी जब बाहर आया तो मैंने अपनी बच्ची को चलते हुए देखा उस वक्ट भी अपनी बच्ची जब को छोड़के गया था तब भी वो 11 महीने के थी चल नहीं पा रही थी और बड़ी हो गई थी आज मेरे दोनों ही बच्चे मेरे ही दोनों बच्चे मैं मैं खुद अपना बाप होके मैंने दोनों बच्चे मुझे बाप पापांद का मतलम नहीं समझते हैं और जुडिश्री ने इतना अच्छा अडर किया है एक बात और करा दूँ एस्टियफ का शुक्र उगजार हूँ कि उन्होंने मुंबई से मत्वरा लाते वक्त मेरा इंकाउंटर नहीं कर दिया विकास दूबे की तरह वरना तो शायद वो मुझे मार ही देते लोगों की आव पास को दबाना ही इनका काम है वहराल आडर आपको पढ़के सुनाना चाहूंगा इतना अच्छा ओडर गुमिन मातुर साब ने कि ने किया है सुप्रीम कोर्ट का भी दन्यवाद करूंगा वरना तो हाई गोल्ड मेल डेट पर डेट डेट पर डेट डेट पर डेट हर चौदा निन पर कैसे एक एक दिन कटेगा एक घंटे कटेगा यह सोचता था कैसे वह टाइम आएगा जब वह बहां निकल पाऊंगा कब मेरी जज मेरी कोई बास सुनेगा इसलिए हम लोग सुप्रीम कोर्ट मेरी माँ 65 साल की गोरी माँ सुप्रीम कोर्ट गई और मैं सुप्रीम कोर्ट का सुपुख गुजार हूं जो उसने कहा कि 15 दिन में फैसला सुना हूं और मैं Chief Justice Goyan Mathur जी का हाथ जोड़के एक साल का जूनियर था मैं जूनियर मोज डॉक्टर अब फिर भी उन बच्चों को बचाने के लिए जीजान लगा दी और उसके बावजूद उनको जेल भेज़ दिया गया और यह नहीं इसके अलावा नहीं मेरे यानि की मुझे ही नहीं पूरी फैमिली को सरकार ने बुरी तरह से तोड़ना चाहिए मेरे भाई पर गोली मारी गई थी आपको याद होगा शायद वहां पर जहां पर चीप मिस्टर खुद मौजूर रहते हैं 500 मिटर दूरी पर आज तीन साल होने जा रहे हैं उस बात को एक भी कोई गिरिफ्तारी नहीं हुए कोई चार्ज नहीं हुआ है बहराल आते हैं एम एम्यू के जो लोग कहते हैं कि भाषर मैंने गलत दिया था उसके बारे में कहते हैं कि मैंने भड़काऊ भाषर दिया था कहते हैं कि मैंने दू धर्मों के बीच दोरीयलिजान के बीच एपित अंग cybersecurity हेट्टेट वाइलस खेलानी कोशिष की। पूरी स्पीच लिख है उन्होंने पूरी स्पीच दИवर्जन अब दस पीस पूरी स्पीच लिखी एक एक लईन लिखिए कि जो मैंने बोला है और उसमें उन्होंने कहा है कि मैंने ऐसा कोई बात नहीं की थी जो कि किसी भी धर्म के बीच में नफरक फैलाएं मैंने बात की थी देश के अख़णिदा की यूनिटी की सत्भावना की मैंने बात की थी एजुकेशन की हेल्ट की इंप्लाइमेंट की एकनॉमिक की रोड की हाउसिंग की मैंने बात की थी उन सतर बच्चों की जो ब्याडी मर गए हैं मैंने बात की थी उन आठ लाग बच्च कि कुपोशर का शिकार हैं मैंने बात की थी कि इंडिया कैसे एस और चाहिवी का है बनता जा रहा है मैंने बात की थी कि 72 परसंट आफ पॉपुलेशन हमारी अभी भी हेल्थ स्ट्रक्चर महां पर है नहीं आज हालत दिखाई दे रही है ना आज कहे रहा है हम इतना GDP खर्चा होता था एक गरीब को इलाज नहीं मिलता है और मर जाता है तो बचारे कंधे पर लाद के लेके चले जाते हैं उसके लिए लड़ा था कैम किया पुरा इंडिया घूमा एक सो तीन कैम किये पचास हजार बच्चों को देखे मुझमें दवाईयां दिया के लिए नहीं गिया बहुत से डॉक्टर बहुत से लोग में साथ सामिल थे बहुत लोगों ने साथ दिया पर हुआ उसको भी दवा दिया इस कुरोना के मैं जब रियली काम कर सकता था शायद कोई नहीं दवा खोज सकता था कुरोना के खिलाफ सायद कोई नहीं वैक्सीन खोज सकता था तीका कोशिश करूंगा और फिर से मुखमंत्री योग्याजितनाच जी से निवेदन करूंगा कि मुझे नौकरी पे वापस ले लें तीन साल से सस्पेंट किये हुए हैं कैसे जिन्दगी चल नहीं है कैसे फाइनशल कंडिशन है आपको बता नहीं सकता सुप्रीम कोड़ा हाई कैसे भरी गई है बता नहीं सकता पर लड़ा कहते हैं ना इस जुन की दौर में जुआ को कहते हैं ना कि जुन के दौर में जुआ खोले या कौन अगर हम भी चुप रहेंगे तो बोले या कौन तो बोलना ज़रूरी है किसना किसी को कुर्बानी देनी होगी तो शायद उपर वाले ने मुझे चुना है बहराल बाहर आ गया हूं खोशिश करूँगा कि सबसे पहले बिहार आसाम केरल करनाटकार कमिलनाडू जहां पर बार आई हुई है बार बार से तो एक बहुत और फार सेथाल को सबसाहर नुक्सान होता है घर ढूप जाते हैं volके कि सबस्तेस हुझास नुक्सान थहोता है जब बार पानी चला जाता है पिछली बार हम जर्म गयरल रश्वासर में हम लोगा सिम रबी बहुत काम किया गाथ है उस बाई करना चाहूंगा सै लुके बार जा पानी बीसनि के बाद बहुत सी मोहता चाहने बाद बीमारिया बा माहामॉ बी अरिया निया कालरा, इस्किन डिजीज, चमड़ी की बिमारियां, आखों की बिमारियां, कान बैना बहुत होता है, उस पे काम करना चाहूंगा, पुरोना वार्णा ये वारियर की तरह काम करना चाहूंगा, कोशिश करूँगा अगर योगी जी की किर्पा होगी नौकरी अगर वापस मिल गई तो किसी हास्पिजल से अटायच हो के रिसार्च करूँ और कोशिश करूँ कि कोई नई दवा जाद हो पाए जिससे हमारा देश क्यों कि और किसी की मौत ना हो बढ़ता जा रहा हर रोज हलाल लोग मर रहें एक का भी मरना बहुत खतरनाग बात जिसके घर में परिवार में एक मौत होती है वही हो जानता है एक भी मौत होती है और यहां तो सब 65,000 लोग मर चुके उस पर काम करना चाहूंगा और अगर वैक्सीन के लिए कहेंगे कि मैं गिनीपिक बन जाओं मेरे उपर रिसर्च हो जाए मैं खुद की का लगवा लूँगा अपने आपको वालेंटियर करूँगा मैं यह मेरी नई योजना है अभी कुछ दिन अपने बच्चों के साथ रहना चाहता हूं अभी तक मिल नहीं पाया हूं कल भी आप सोच दिस्टिक जेल मत्रा में आडर पहुंच गया था हाई कोड का लेकिन फिर भी बारा घंटे तक यह लोग यही कोशिश करते रहे कि किसी तरह से कोई और केस में भसा दें जैसे इन्होंने पिछली बार अलिगर में जब मुझे गिरिफदार किया था मुंबई से जब मुझे बेर दस फरवरी को मिल गई ती तो चार दिन तक चार दिन तक कोड के आदेश के दो दो बार आदेश के बाओ जो छोड़ा नहीं मुझे इलिगली मुझे डिटेन करके रखा और फिर नसे लगा दी नसे निशनल सिक्योर्टी एक्ट मैं टर्रिरिस्ट हुचा दाड़ी यह जो बढ़ जाती है जेल में बढ़ जाती है आज तक कभी आपने सुना है मैं किसी इंदो मुस्लिम से किसाई या किसी में धर्म बिक्या बेद्भाहं में करता हूं 50जार बच्चों को देखा पूछा कोई कौन गरीब है कौन अमीर है कौन जाती का एक कौन की धर्म का है उस पर जाम लगाओगे जिनका खुद का दिमाग गंदा होता है जो भरा होता है गंदगी से वह दिमाग वह लगाते है कि अब यूपी से अभी यूपी से घर नहीं गया हूं गोरकपूर नहीं गया हूं क्योंकि लोग कह रहे हैं कि सरकार अभी किसी ना किसी किसी के इसमें पसाने की कोशिश कर रही है फिर से कुछ कर दें या इनकाउंटर कर दें मरवा दें हो सकता हो आपके बीच में ना रहा को हो सकता हो यह हमारी और आपके आखरी मुलाकात हूँ यादो जी जी सही कहा रहा है मिनास गलियर आप थैंक यू शुक्रिया शुक्रिया मोहन चांजिंगे चोजी समर साथ थैंक यू तो मैं कह रहा था कि पुरोना वायरस एक ऐसी डिजीज है जो फैलती ही रहेगी मैंने उस वक्ष्ट 19 मार्च को ही लिख दिया था कि 30-40 लाख लोग उस वक्ष्ट मैंने एस्टिमेट किया था कि अफेक्टेड होंगे और अलेडी 30-40 लाख लोग अफेक्टेड हो चुके हैं और अभी यह रुकेगा नहीं अभी यह एक साल चलेगा जब तक वैक्सीन नहीं आएगी अभी यूपी बिहार और मदपदेश जैसे भी इलाकों में जहां बहुत पापुलेशन है वहाँ यह फैलने वाला है और बुरी तरीके से हमें बहुत काम करना पड़ेगा हमें मुझे आप सब की बहुत जरूरत है आप सब का बहुत सहयोग की जरूरत पड़ेगी जी सहसाद साब जी प्वांडे साथ नमस्कार नमस्कार रादे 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 किस्टा की नगरी में हो विन्दावन जरूर जाना चाहूंगा एक बार ठाकुर जी की दर्शन करने के लिए बात यहां पे लोग मन की बात करते हैं लेकिन ये नहीं बताते हैं अब आप देख लिए हम लोग तो टीवी पे देख रहे हैं पिछले तीन महीने से सुषान सिंग सिंग राजपूत को ही सुने जा रहे हैं भाई फोन नए करो फोन करने के वाज़ा से बार बार पाउस हो जा रहा है राजपूत की तीन मेहने से लगातार टी पे बात किये जा रहे है मन की बात लेकिन कोई ये नहीं बात कर रहा है कि हमारा जीडीपी कल परसों जीडीपी शायद रिलीज हुआ है और हमारा जीटीपी जो है भाई फोन नहीं करो मैं कह रहा हूँ पर इस वर चन साहब कोई फोन ना कीजिए प्लीज बहुत दिनों बाद आप लोगों से मिला हूँ आप लोगों के चेहरे दिखाई दे रहे हैं मुझे समसुन मलिक साहब नूर खान रियान खान साहब अधितिराज साहब अफ्ताब तो आप सबसे बात करना चाहूंगा फोन ना करें तो मैं कह रहा था कि जो में बातें हैं टीवे डिवेड जो होती है वो नहीं हो रही है शायद कुछ टीवे एंडी टीवी है या आपका मिरन ना हूँ है टाइमस ना हूँ है या फिर इंडिया टुडे है इस सब पर हो रही होगी पर जो यहां पर बातें हो रही हैं वो यह नहीं हो रही है किस तरह से माइग्रेंट हमारे करोड़ों लोग किस तरह से पैदल चले और चलते चलते मर गए उस ठूप में दूप में مरत गए यह बात नहीं हो रही है कि unemployment कितना बढ़ गया है लोगों को नोकरिया नहीं है, लोगों को खाने को नहीं है 500 रुपया आपके account में ड़ा दिया गया है अब आपको 3 महीने तक 500 रुपया चलाईे पांच किलो चावल दे दिया गया है आप पूरी आठ लोगों की फैमिली है खाते रही है तिन च्छे महीने तक बात जो है रियल इशू पे होगी ही नहीं एजुकेशन पे होगी ही नहीं कि इंप्लाइमेंट पे होगी ही नहीं हेल्ट रोगे हुमारा जो कोई भी हांस्वाना मुझन जाला, कोई भी सरकारी हौस्पिटल में जाना नहीं चालता है आपने ध्यान कोई भी बड़ा मंत्री कोई भी बड़ा अधिकारी कोई भी बड़ा जो है Chief Minister हो कोई بھی मतलब मैं नाम नहीं लूँगा सब लोग वेदानता में जा के इलाज करा रहे वेदानता यानि की नर्डा में करोड़ों रूपे का इलाज करा रहे हैं लेएं कोई भी सरकारी हास्पिटल में नहीं जाना चाहता है क्यों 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 सरकारी हास्पिटल के हालत खराब है वहां गरीब जाएगा गरीब मरेगा और गरीब मरता है तो मर जाने क्या फरक पड़ता है तो जो लोग यह सुचते हैं कि बार बार जेल में डालके मार के पीट के तोड के यहां मारो यहां मारो यहां मारो उल्टल पड़ला आपको डंडे से मारो गान लाल कर दो पूरी तरह से पैर पे मारो करते रहो यह एकदम तोड़ दो इसको तो वो शायद नहीं जानते हैं कि एक बात सिखाई गई थी कि डरना नहीं है I won't bend I won't bend मैं ज जाय जितना भी जरा लो हर बार एक नई ताकत से उठेंगे चाय जितना भी जुका लो कहते हैं ना कि लोग हमें दुश्मने जा कहते हैं अरे हम इस मुल्क की मिटी को भी अपनी मा कहते हैं उसको तुम जो है उस पर एनसे लगा देते हो कोट ने कहा है कि जो कुछ है यह अवैद एनसे लगा है सारा अवैद लगा है देखो कि क्या हालत बनाई है बटी साव आप बोल ले हो तो देखो क्या हालत बना दी है मैं कूप ओशर के लिए वो कर रहा था यह तांगे हैं मेरी यह हाथ है कि खाना जो है कि लिए कि नगी का जो मैं खुद को पोशर का बच्चों का इलाज क्या करता था आज खुद को पोशित हो गया घरवालों को किस तरह से परिशान किया गया है वो बता नहीं सकता पर आप लोग जो 138 करोड देशवासी हैं मेरे उन सब का साथ मैं कभी भूलूंगा नहीं खासकर कुछ लोगों का जो लोग बहुत करीब थे इंद्रा जैसिंग मैं पुजयल आयूबी एबाद सहाप मईश पंटे मनीज सिंग मनीज मैं ऑड़्वाम्ट कुमार सहरा जुसलेड लाखानव मिनाक्ष श्ब्ला मैं Too अबए उर्फान गादी है ए ईडिकार के इर्फान गादी शाफ को बहुत से लोग है है यह सभ नाम तो नहीं ले सकता मैं बहुत से क्रोड लोग है ने उसह ब बहुत बहुत शुक्तिया जल्दी बिहार आ रहा हूं जल्दी हम डॉटर कफील खान मिशन इसमाइल फाउंडेशन के तहत कैम लगाएंगा और इस बार एक बड़ी टीम बनाके एक साथ कई जहां पर असम बिहार तमिलनाडो करनाटका केरल आंद्रपरदेश जहां जहां पर मजग परदेश जहां जहां पे बाढ़ने बश्रीम बंगाल जहां पे तुफान आया हुआ है अभी भी लोगों को घरों पे तूटे हूं पड़े हैं हर जहां पर जहां जहां में आप सब का बहुत अ सयो चाहिए मैंग वर्मा साहब आप कुछ लोगों से बाते कर लेता हूं मैंग वर्मा साहब सही कह रहे हैं दाड़ी का कल काड़ दूंगा बच्चों का इंतजार कर रहा हूं बच्चे आ जाए एक बार उनसे मिलनू उसके बाद मेरी गोटी वापस आ जाएगी अवनिस चाहरा साहब जी हाँ बहुत मारा बहुत मारा फिजिकली और मेंटली बहुत टार्चर किया फिजिकल मेंट टार्चर होता है वो इस तरह से होता है कि शायद जख्म थोड़े भर जाते हैं पर जो मेंटल टार्चर होता है वो बहुत दिनों तक रहता है दिमाग आ गई हैं किस तरह से काले पड़ गया हूं किस तरह से जो हैं दस साल बुड़ा कर दिया है जुबेर पीके साब बोलना जरूरी है बोल बोलेंगे नहीं तो कहते हैं कि बोलेंगे नहीं तो किसी को तो बोलना पड़ेगा सब तो चुप हैं किसी को तो बोलना पड़ेगा इंडिया से बाहर बाहर गल्फ कंट्रीज में युएस से यूके से केनेडा से सुजरलेंड से बहुत से खत मेरे पास आया करते थे वहाँ पे जेल में उन सब को बहुत-बहुत शुक्रिया है सत्या, शिर्खान साब सत्य की जीत होती है, सत्य में हो जैते हमें अपने कांस्टिचूशन में बाबा साहब अमबेट करके कांस्टिचूशन में बिलीव करना है और उसी की वज़ा से मैं बाहर आया हूँ कुछ लोगों ने सरकारी एजेंसियों को जिस तरह से अपने कबजे में करके लोगों को परतारीत करते हैं वो सही नहीं है, अर्टोक्रेटिक यह हमारा देश डेमोक्रेटिक है तो डेमोक्रेटिक कंट्री है, तो डेमोक्रेटिक कंट्री में आपको freedom of speech एक article 21 में दी गई है लिबर्टी सुतनता समझ गए तो बोलना जरूरी पड़ेगा हम नहीं बोलेंगे कुर्बानी देनी होगी किसी ना किसी को कुर्बानी देनी होगी तुर्त मस्मस शुरूं कुमार साव यस ठेंक्यो शाइना मुज़र्बिया सिदान शुकुमार हां कुछ दिन एक्सरसाइज करूँगा और हेल्थ बनाओंगा जोकि जिन्दा रहना है आप लोगों के बीच रहना है और काम करते रहना है तो हेल्थ पे भी ध्यान दूँगा डेरिक कुजर थैंक यू या जरूर मैं करूंगा थैंक यू शुबान जमाल सावा मुहमत कलापटी फ्रम डुबई अलदबेस थैंक यू मैंने कहा ना गल्फ कंट्री से बहुत कार आया बहुत मिला है केरल के लोगों ने बहुत सयोग किया हुआ है पुरा साउध ने पुरा नौर्ट ने पुरा सेंट्रल ने बिहार के लोग में जिस तरह से आंदुलन चला आसम में जिस तरह से आंदुलन चला अभी हमारे कई भाई अभी बहुत जेल में हैं उनके लिए हमें आवाज उठानी पड़ेगी में बच्चों के साथ नहीं हूँ चुकि कर रात में पुलिस की घिराबंदी हो रही थी और कुछ और बाते हो रही थी इसको हम डिसकस नहीं कर सकते हैं तो इस वज़ा से अभी बच्चे मेरे पास पहुँचे नहीं हैं मैं अभी अपने बच्चों को देख नहीं पाया हूँ, आखें तरस रही हैं, गले मिलना चाहता हूँ अपने बच्चों के साथ, अपनी मा की गोद में लेट के रोना चाहता हूँ, रोना चाहता हूँ, सीरिसली रोना चाहता हूँ, तब जिस तरह से जिन्दगी कर दी है, अ एक बार मा की गोद में लेट के सोना चाहता हूं सुगून की नीन सोना चाहता हूं यार पता है जहल में क्या होता था आर्ड़ गंटे पेरा लगता था आज आप भी एक सो चाहो च्यालिस कैदी नसर नमहें नहीं सकुसल है चैवजे सुबा पांच बज़े सुबा लाइन लगाओ परेड लगाओ आठ महिने तो मैंने अभी चार पंज्य के लेटर में साइद लिखी आप लोगो चाहद मिलना होगा चंद मित्रा साहब थैंक यू मुदसी साहब, बुश्रा, दीपक, जादव, अमजद, पंडी जी, तयव खान, रोहित, शुवम, जैपरकास चाचा, बिजेश, बिजेश सिंग की बड़ी याद आई जो गुरकपूर में थे योगे सिंग जी, सब आप लोग का सब लोग का बहुत बहुत धन्यवाद है, कुछ और पूछना चाहेंगे, कि फिर मिलेंगे, बहुत बहुत शुक्रिया, आप सब का आदम गां, आपको भी फूल, गुलाब का फूल, आप एक बात लास्ट में बस यही कहना चाहूंगा, कि आप सब की वजा से ही, आप सब की मेरी फैमिली तो दोड़ी ही, मेरी माँ, बुड़ी माँ, लोवर कोट से लेके, मदवाली गड़ कोट से लेके, अलाहाबाद कोट, और फिर दिल्ली, इस कोरोना वाइरिस के टाइम में, 65 साल की उमर में, भूम रही थी, एक वकील के प सब का ही बहुत बहुत योगदान है, आप सब के विदा शायद, जो ट्विटर में में ने सुना, 12 लाख लोग एक बात हो गए है, ट्विटर अकाउंट मेरा बैन किया हुआ है, डाक्टर डी आर के अफ, डवली एल खान करके है, इसको बैन किया हुआ हुआ उसके लिए आ जस्टिस प्रिवेल, यस, अमिज सोहिल साब, मुम्मद गयूर काहिशी, दिनेश कुमार यादो जी, कुछ दिन अपने परिवार के साथ रहिएगा, मेरिया से दूर रहूँगा, जी, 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 जी से मिलूंगा और कुछ दिनों में ही आपके सामने नए जोश में नए जोश के साथ फिर से सामने आऊंगा आपके साथ जी मैथ्यू साहब मिर्दुला मिर्दुला हाओ आर यू उबैद सनोज कुमार जी तेंक यू डाटक किरती सिना मुदसिर खायमत साथ की जासिब इतने सारे गुलाब मत भेज़े भाई बस बस नए अमिद्दीन साथ जैसे आप कह रहे हैं कि वैसे ही आप लोगों का साथ चाहिए होगा हम लोगों को जो में बिसिक एशू है रोटी कपड़ा मकान और स्वास्त और नौकरी और सिक्षा की बात करनी है उस पर ही हम लोगों को काम करना है कि हर गरीब को 138 करोड भारतियों को देश वास्यों को उनका अधिकार मिले चाहिना जो है घुसा जा रहा है देश के अंदर इस तरह से नहीं हमारे सैनिक पाकिस्तान के सरहदों पे मारे जा रहे हैं रोज उस तरह से नहीं सबको मोटोर जवाब देना है कि कि पान्सो बेट का इनके फ्लाइटीस बेड का अस्टार्ट करने वाला था उस वक्तुक डाटर कफील खान मिशाईन मिसन इसमाहिल फांडिशन के इसा उससे फिर से कोशिच करूँगा स्टार्ट करूँ और जहां पर हीर वियाद हो, लुश प्रिझसा फिर से स्टार्ट करूँंगा और कोशिश करूँगा कि है bending जमीन जल से जल ले लूँ और हर घरीब का वहां पर फृरी हुलाज हो ऐसे ही जैसे बड़े बड़े हस्पिटल में नुड़ा में और गुर्गाओं में और दिली में और एम्दाबाद अकोलकतार में होता है फ्री में मतलब कंसर्टेशन से लेके हर चिक दवाई और खाना और रहना सब कुछ फ्री होगा आना जाना तक फ्री करेंगे इन्शाल्ला जी आप सबका सही होगा इसकी जरुवत होगी जै हिन जै भारत जै मुल्निवासी जै भीम बंदे मात्रम जै सुमाजवाद